राम मंदिर को बनाने के लिए मोदी जी को भगवान राम ने चुना मोदी जी आज से नहीं लाखो सालों से हैं भगवान राम ने तै किया था नरेंदर मोदी करेंगे मंदिर की अस्थापना तो भगवान का ये तै था कि नरेंदर मोदी जी के आज से ही मंदिर की स्थापना होना है त्रेता यूग में भगवान राम के साथ थे प्रदान मंत्री नरेंदर मोदी त्रेता यूग में वो राम के साथ थे आयोध्या में राम मंदिर दर्शन करने के बाद मशूर बॉलीबूट एस्ट्रो लॉजर और वास्तु सास्त्री पंडिसुरेश महराज ने प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के बारे में जो कहा वो वाकई काबिले गौर है अपने दोद्वसिये दौरे के दौरान आयोध्या अपने धरमपत्नी और परजनों के साथ दर्शन करने आए पंडिसुरेश महराज ने भगवान राम के भव मंदिर में दर्शन कर शर्यू में आरती करने के पश्चात अपने दिल की बात शेयर की हिंदुत और राम मंदिर पर खुलके पंडिसुरेश महराज ने अपनी बात रखी अब दूसरी कौम को ले लो अब मुसल्मान को ले लो एक साथ भगवान की पूजा करते हैं नमाज एक साथ पढ़ते हैं एक साथ बैटके दस लोग एक ही थाले में खाना खाते हैं तो भजन और भोजन सब साथ में करना चाहिएं भगवान की पुजा तो जरूर यह करना जैसे अभी राम मंदिर बना है तो राम मंदिर मैं आज से नहीं बना है राम मंदिर को बनाने के लिए बगवान राम ने पहले ही टाइ कर लिया एक मुझे मोझी जी से ही अच्छा मंदिर की ओपनिन करना है अब आप देखो ना, वाहाँ राम मंदिर बनने के लिए इन वोगों ने मेनत नहीं की है, लेकिन भगवान राम को कोन पसंद था, उस ही के हाँ से वो मंदिर की स्ताफना हुई है, मोधी जी, तो मोधी जी कोई आज ही, आज मोधी जी है, वो आज से नहीं है, लाखो सालों से आप सोचो ना आप मेरी बात पर क्यों जाते हैं आप सोचो कि बाबरी मजजिद डै गई किन-किन लोगों ने उसके अंदर साथ दिया क्या क्या नहीं किया लेकिन भगवान को पसंद कुन था नरेंदर जी मोदी मैंने साहिद 17 सिप्टेमबर उनका बड़े हैं मंगल और चंदर्मा लगन में यह मुझे यहाद है उसके असाब से में बता रहा है तो आज उनके हाथ से मंदर की स्टापना होना बात राम राम पूरा देश राम में हो गया पूरा देश सनातन धर्म में ख जागरत हो गए पहले कहां था कोई मंदरी नहीं जाता था अब मुसल्मान को देख लो घ्रोज सुबह 5 टेम नमाच पड़तें जाते हिंगा अज काफी हिंदु लोग है जो मंदर जाते हैं लाखों की भीड और राम मंदर में हो रही है सब ए मंदिरें में हो रही है तो क्योंकि वो रामायन के टेम पे और त्रेता यूग में वो राम के साथ थे, कुछ न कुछ थेव। कहां गुजरात के सियम अभी वो बोलते हैं कि वह चाय बेशते थे, यह करते थे, तो आज कहां से कहां इतना बड़ा भारत देश को जो राजा मिला है, वो तकदीर से मिले, कुछ न कुछ भगवान का है असर, भगवान के मन में था, भगवान खुछ चाहते थे, अगला क्या सोचते हैं भारत में, मैं राजनीती के साब से बात नहीं कर रहा हूँ, मैं नरेंदर मोजी जी के साब से बात कर रहा हूँ, इसमें राजनीती में बिल्कुल नहीं डार रहा हूँ, 137-14 करोड की जनता में बगवान ने उनको चुना है, बड़े-बड़े संत बैठे हुए और दूसरे देखो ना, आज गुरू गोईंगिरी जी का भी जनम दिन है, ग्यारा दिन का उपवाज भी इनी से ही तोड़वाया है। नेक्स्ट आप के सोचते हैं भारत में, मोदी जी के बाद क्या देखते हैं? देखो इतना तो मैं भविश्य करता नहीं हूँ, जो मोदी जी के बाद क्या देखता है, यह हूँ, आपकी कोई परसनल बता नहीं पाहूंगा, और इतनी बड़ी भविश्यवानी करने वाला मैंने है। आयोध्या से ये खबर हमारे समवादाता आजम खान मोनू और सहियोगी बिलाल ने कवर की है।